हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to this amazing platform top ten classes. तो आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कक्षा बारह की चैप्टर वन की मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक। कौन सी वो टॉपिक है, आपके जानने की इच्छा बढ़ रही होगी, तो आइए आज उस टॉपिक की चर्चा करेंगे। पर टॉपिक की चर्चा करने से पहले डियर गाइज, डियर स्टूडेंट, आप लोग अगर चैनल पर पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और दोस्तों के साथ शेयर कर देंगे। तो आइए आज की टॉपिक की अध्ययन हम लोग करते हैं। तो आज की टॉपिक क्या रहने वाली है, आज की शाम में आपको क्या सीखने को मिलेगा, आज की क्लास में आप जानेंगे वैद्युत द्विध्रुव के निरक्षीय रेखा पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है। तो क्या होती है, ध्यान समझिएगा। मैंने तीन अक्षरों को अंडरलाइनिंग करके रखा है कि वैद्युत द्विध्रुव, निरक्षीय रेखा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। आप इसको भी जानते हैं, इनको भी जानते हैं, पर इनसे परिचित नहीं है। निरक्षीय रेखा को आप नहीं जानते, तो मैं बताता हूं डियर स्टूडेंट, वैद्युत द्विध्रुव के वैद्युत द्विध्रुव के मिलाने वाली रेखा के लंबवत खींची गई रेखा क्या कहलाती है, निरक्षीय रेखा कहलाती है। अगर आप लिखना चाहो तो जरूर लिख लेंगे। क्या लिख लेंगे कि वैद्युत द्विध्रुव को मिलाने वाली को मिलाने वाली रेखा के लंबवत के लंबवत अक्ष को निरक्षीय अक्ष कहते हैं या निरक्षीय रेखा कहते हैं। अब आइएगा ध्यान से समझिएगा, ये निरक्षीय अक्ष कहते हैं। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, वैद्युत द्विध्रुव के कारण निरक्षीय रेखा पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो सबसे पहला काम है वैद्युत द्विध्रुव बनाएंगे। क्या बनाएंगे प्यारे बच्चों, वैद्युत द्विध्रुव बनाएंगे। क्या बनाएंगे, वैद्युत द्विध्रुव बनाएंगे। तो आइए हम लोग सबसे पहले इलेक्ट्रिक डाइपोल यानी वैद्युत द्विध्रुव का निर्माण करते हैं। तो मैंने बताया है ना वैद्युत द्विध्रुव क्या होता है, आप जानते हैं कि दो ठो आवेश रहते हैं, एक दोनों आवेश समान होते हैं और एक दूसरे के क्या होते हैं, विपरीत होते हैं, और बीच की अल्प दूरी क्या होती है, टू एल होती है। तो वो आपकी वैद्युत द्विध्रुव कहलाती है। तो आइए ध्यान से समझिएगा, हम लोग निर्माण करने वाले हैं वैद्युत द्विध्रुव की। किसकी निर्माण करने वाले हैं, वैद्युत द्विध्रुव की। तो क्या करेंगे, एक समान परिमाण के दो ठो आवेश ले लेंगे, समान परिमाण के दो आवेश ले लिए। चलिए दो ठो आवेश हो गए, एक पे प्लस क्यू दिखा देते हैं, एक पे माइनस क्यू, एक पे प्लस क्यू, ध्यान समझिएगा। और इनका मध्य बिंदु क्या मान लेते हैं, ओ मान लेते हैं। इनका मध्य बिंदु क्या मान लेते हैं, ओ मान लेते हैं। और जो बीच की अल्प दूरी थी वो टू एल थी, बीच की अल्प दूरी कितनी थी, टू एल थी।
अब जैसे ही मध्य बिंदु आप O माने, वो दूरी बट गई, वो दूरी L L में हो गई, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी L हो गई, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी क्या हो गई, L हो गई। इतनी बातें अगर क्लियर हुई हो तो हम लोग आगे चलें। आपने क्या लिया, आपने एक वैद्युत द्विध्रुव ए बी बनाया है। क्या बनाया है, एक वैद्युत द्विध्रुव ए बी का निर्माण किए, जिसके मध्य बिंदु ओ मान लिए और बीच की अल्प दूरी जो टू एल थी वो एल एल में बट गई। अब बातें क्या आती है आप ध्यान समझिएगा। इसका मध्य बिंदु ओ है, इसको जरा करीब लिखते हैं इधर। अब क्या करा, निरक्षीय रेखा पर, तो आप एक निरक्षीय रेखा यहाँ मानेंगे तो हमने कहा दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के लंबवत, तो दोनों आवेशों को मिलाने वाली रेखा के लंबवत एक रेखा खींच लेंगे, ये मान लीजिएगा एक मिनट के लिए। तो हम लोग क्या करते हैं, एक निरक्षीय रेखा इस पे खींच लेते हैं, जिस पे हमको क्या ज्ञात करना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ठीक, ये हो गए। हमने क्या किया कि एक यहाँ पर निरक्षीय रेखा का क्या कर दिए, निर्माण कर दिए। इसी पर एक बिंदु क्या ले लिए, P ले लिए, जिस पे परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। तो इमेजिन करेंगे कि P पर एक काल्पनिक आवेश, एक परीक्षण आवेश Q0 रखा है। तो सबसे पहले जो आपने बनाया है सो चीज लिख लेंगे। क्या लिखेंगे, क्या लिखेंगे, लिखेंगे माना एक वैद्युत द्विध्रुव ए बी है, माना एक वैद्युत द्विध्रुव ए बी है, ठीक, जिसका मध्य बिंदु, जिसका, ठीक, जिसका मध्य बिंदु ओ है, मध्य बिंदु ओ है, ठीक, ओ से आर मीटर की दूरी पर, ओ से आर मीटर की दूरी पर, ओ से आर मीटर की दूरी पर एक बिंदु क्या है, P है, एक बिंदु P है, जिस पर, जिस पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। ध्यान समझिएगा, जिस पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। इतना आपको उत्पत्ति में लिखना पड़ेगा। अब आप ध्यान समझिए, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए हमको इसके कारण इस पे ज्ञात करना पड़ेगा और इसके कारण। तो डियर स्टूडेंट, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करने के लिए दोनों आवेशों के बीच की दूरी पता होना चाहिए। तो हम इमेजिन करेंगे कि इस पे जो रखा आवेश, वो रखा परीक्षण आवेश क्या है, Q0 है। ध्यान से समझिएगा, इस पे रखा हुआ परीक्षण आवेश क्या है, Q0 है। तो हम इन दोनों आवेशों को क्या कर देंगे, मिला देंगे। इन दोनों आवेशों को क्या कर देंगे, मिला देंगे एक समय के लिए ऐसे। अब ध्यान से समझिएगा, अब जब आपने इन दोनों आवेशों को मिलाया तो सोचिए कि ये माइनस क्यू आवेश इस प्लस क्यू आवेश को क्या करेगा, अपनी ओर आकर्षित करेगा, यानी इसके द्वारा लगने वाले जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा है वो ऐसे हो जाएगी। इसके द्वारा, किसके द्वारा, माइनस क्यू के द्वारा लगने वाले विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा हो जाएगी इधर की तरफ, जिसे आप ई ए कहेंगे। क्या कहेंगे, ई ए कहेंगे। इतनी बातें क्लियर हुई, ध्यान से समझिएगा। माइनस क्यू के कारण लगने वाले विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा इधर हो गई। अब जो ये प्लस वाला है, जो ये प्लस वाला है, ये क्या करेगा, ये इसको इस, ये दोनों समान आवेश हो जाएंगे, तो प्लस वाले प्लस को क्या कर देगा, प्लस वाला प्लस को क्या कर देगा, प्रतिकर्षित कर देगा। तो प्लस वाला जब प्लस को प्रतिकर्षित करेगा, तो एक मिनट के लिए आप इसको हम मूव कर दे रहे हैं, आप देख चुके हैं एक बार। तो जब प्लस वाला इसको प्रतिकर्षित करेगा तो ये इसको इधर की तरफ ठेलेगा, तो इनके द्वारा लगने वाले विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा ई बी हो गई। अब यहाँ आप देख रहे होंगे कि जो ई ए और ई बी है, जो बिंदु P पर ई ए और ई बी प्राप्त हुआ है, आप देख सकते होंगे कि न तो दोनों एक ही दिशा में है। अगर दोनों एक दिशा में होते तो हम जोड़ देते, अगर दोनों एक दूसरे के विपरीत होते तो घटा देते। क्या करते, घटा देते। पर यहाँ पर तो न तो दोनों एक दिशा में है, न तो दोनों एक दूसरे के विपरीत है। अब P पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता ज्ञात करनी होगी, उसके लिए हम लोग इसका क्या करेंगे, सदिश वियोजन करेंगे। तो हम लोग किसका सदिश वियोजन करेंगे, सबसे पहले EB का। तो जो ये EB है इसका सदिश वियोजन करने के लिए एक हम लोग क्या करते हैं, इसको इधर की तरफ पीछे की तरफ बढ़ा देते हैं और एक क्षैतिज घटक की रचना कर लेते हैं, ये इस प्रकार कुछ। ध्यान से समझिएगा, एक क्षैतिज घटक की हम लोग क्या करते हैं, रचना करते हैं। कुछ चलिए ध्यान से समझिएगा। अब अगली लाइन में हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पर वन बटे four pi epsilon naught common ले लेंगे, तो Q बटे R square plus L square बचेगा, यहाँ पर भी वही बचेगा Q बटे R square plus L square, और ये कॉस थीटा का मान हम लोग रख देते हैं। तो कॉस थीटा का मान क्या है, L बटे क्या है, L बटे यहाँ पर क्या है, L बटे करड़ी में R square plus L square. तो करड़ी को हम लोग हटाएंगे अगली स्टेप में भी, तो ये लगा दिए। अब ध्यान से समझिएगा आप डियर स्टूडेंट, उम्मीद करते होंगे कि आप इधर का एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए या तो लिख लिए होंगे। तो अब हम लोग इसको मूव करेंगे और उसको आगे की तरफ सॉल्व करेंगे। अगर स्क्रीनशॉट नहीं लिए होंगे तो आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं। तो एक दो तीन। तो आगे की तरफ हम लोग इसको हल करते हैं। अब देखिए हर बराबर है तो आपको पता है हर बराबर होता है तो अंश आपस में जुड़ जाता है, तो क्यू क्यू जोड़ देंगे तो टू क्यू हो जाएगा। क्या हो जाएगा, अब आगे हल करते हैं तो ई बराबर वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन not, तो अभी हमने बताया अंश जुड़ जाएंगे तो टू क्यू बटे क्या है, हर बराबर है तो आर स्क्वायर प्लस क्या लिख दिए एल स्क्वायर के पावर क्या है, कुछ नहीं तो एक मान लेंगे, ध्यान से समझिएगा। फिर कॉस थीटा का मान कितना है, तो क्या उस एल का मल्टीप्लाई कर दे तो क्या आप लोग ऐसे नहीं लिख सकते टू क्यू एल, फिर उसके बाद क्या है टू क्यू एल, फिर साथ में एक बटे करड़ी हटाते हैं, यहाँ से करड़ी हटाएंगे तो क्या लगा देंगे R square plus L square के पावर एक बटे दो, करड़ी हटाएंगे तो एक बटे दो लगा देंगे, ठीक। अब ध्यान से समझिएगा, देखिए इनका आधार इनका आधार सेम टू सेम है तो घात का हो जाएगी, जुड़ जाएगी। और एक चीज़ है, और एक चीज़ क्या नोट करने वाली बात है, अरे भाई साहब इसका पूरा का मान क्या है, इतने चीज़ का मान P है, किसके बराबर है P के, किसके बराबर है P के, आप जानते हैं। तो वो चीज़ क्या हो जाएगा P के बराबर हो जाएगा। आगे वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन not, वो पूरी चीज़ P हो गई। आगे क्या है आप जरा सा समझिएगा, इनका आधार बराबर है, आधार लिखते हैं R square plus L square, और जब आधार बराबर होते हैं तो इनके घात जो है आपस में क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं। तो घात जोड़ दोगे एक और एक बटे दो, तो हल करोगे तो क्या आ जाएगा वन बटे four pi epsilon naught P बटे R square plus L square के पावर कितना हो गया तीन बटे दो। ये आया इसके लिए निरक्षीय रेखा के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। यदि यही मान लें कि जो आपने डायग्राम बनाया होगा तो उसमें आपने देखा होगा, वहाँ मानते हैं यदि जो L है, जो R है, सॉरी R जो है वो काफ़ी बड़ा है किससे, L से, तब L की उपेक्षा कर देंगे। तब L की उपेक्षा करने पर, क्या करने पर, उपेक्षा करने पर, तो जैसे ही L की उपेक्षा करोगे तो L लगभग, L जो है लगभग किसके इक्वल हो जाएगा, जीरो के इक्वल। तब क्या फार्मूला तैयार होगा, E बराबर वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन not, यहाँ P रहेगा, फिर आर स्क्वायर हो जाएगा, इसका जीरो हो गया L का मान, और पावर क्या हो गया तीन बटे दो, ये दो से दो कैंसिल हो जाएंगे तो आपके सामने क्या मिलेगा, E बराबर वन बटे four pi epsilon naught P बटे आर क्यूब। तो इस प्रकार निरक्षीय रेखा का जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक है वो यहाँ पर जाके प्राप्त हो जाता है।
तो I hope dear student, dear guys, हमारे प्यारे साथियों, आपको ये ज़रूर समझ में आया होगा आज की टॉपिक, आज का ले-, लेक्चर बेहतरीन रहा होगा आपके लिए, और एक उम्मीद करते होंगे, एक आशा की किरण जगाते हुए आपसे ये ज़रूर उम्मीद रखते होंगे कि अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक आप ज़रूर करके जाएंगे और दोस्तों के साथ एक बार चैनल को शेयर कर देंगे। आई मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, थैंक यू डियर। ठीक, ये हो गया। अब क्या हमने, अब हमने पढ़ा है कि जो क्षैतिज होते हैं उन्हें कॉस से व्यक्त करते हैं, जो ऊर्ध्वाधर होते हैं क्या होते हैं साइन से। आइए रफली समझते हैं। जैसे आप क्या हो गया, ये कोई सदिश हो गया, ये कोई सदिश ए हो गया। अब आपको इसको वियोजन करना है, इसका वियोजन आप एक ही तरीका कर सकते हैं, एक क्षैतिज घटक खींचेंगे, एक, एक क्षैतिज घटक ये हो गया एक्स और ये क्या हो गया ऊर्ध्वाधर घटक वाई। तो इस, अब ध्यान दीजिए, इसके परिमाण को हम लोग यहाँ से मिला देंगे, ये इतना वैल्यू क्या कहलाता है A cos theta, A cos theta, और ये वाली वैल्यू क्या कहलाती है ए साइन थीटा। तो ध्यान से समझिएगा, ऊर्ध्वाधर को हम लोग साइन से और क्षैतिज को कॉस से व्यक्त करते हैं वियोजन करते समय। तो ध्यान से समझिएगा, अब हम लोग इसके परिमाण को यहाँ से डॉट डॉट करके मिलाएंगे तो ये वाली जो चीज़ हो जाएगी, ये आपकी कौन सी लाइन है, ये आपकी लाइन ऊर्ध्वाधर लाइन है, तो ये हो जाएगी E B sine theta, E B sine theta. ऐसे ही हम लोग अगर इसको इधर की तरफ मैच करा दे तो, तो ये वाली लाइन क्या कहलाएगी, ध्यान से समझिएगा, ये वाली लाइन आपकी कहलाएगी ई बी कॉस थीटा। ध्यान से, ये वाली लाइन आपकी क्या कहलाएगी, ई बी कॉस थीटा। ये बात है। अब हम लोग किसका वियोजन करेंगे, ई ए का वियोजन करेंगे। किसका वियोजन करेंगे, ई ए का वियोजन करेंगे। तो ई ए का वियोजन करने के लिए आप देखिए इस लाइन को इधर की तरफ बढ़ाइएगा, इधर की तरफ, इधर यहाँ तक। तो इसके परिमाण, परिमाण को अगर हम लोग यहाँ तक डॉट डॉट करेंगे तो ये कौन सी लाइन है, ये ऊर्ध्वाधर लाइन है। तो इस ऊर्ध्वाधर लाइन को हम लोग क्या कहेंगे, ध्यान से समझिएगा, इस ऊर्ध्वाधर लाइन को हम लोग कहेंगे E A sine theta, E A sine theta. और ये अगर हम लोग इसके परिमाण को क्षैतिज पे मिलाएंगे तो ये यहाँ पर जाके मिलेगा, तो यहाँ दोनों मिलेंगे, एक ई बी कॉस थीटा मिलेगा और साथ में क्या मिलेगा, ई ए कॉस थीटा। क्या मिलेगा, ई ए कॉस थीटा। ध्यान से समझिएगा, आपको फिर से ये निगमन, आ, सॉरी, डायग्राम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। डायग्राम क्या है कि ई बी और ई ए का हम लोगों ने वियोजन किया। आइए वहां अगर दिक्कत है आपको तो आप ई बी का वियोजन आप यहां से समझ सकते हैं। ई बी आपका ऐसे ही है, इसका वियोजन करने के लिए हम लोगों ने एक क्षैतिज घटक, एक ऊर्ध्वाधर घटक खींचा, एक क्षैतिज घटक खींचा। इसके परिमाणी को हम लोग यहाँ मिला, इनके परिमाण को और इनके परिमाण को डॉट डॉट करके यहाँ। तो ये वाली जो रेखा हुई, ये वाली रेखा ये है आपकी, इस रेखा को आपने नाम दिया ई बी साइन थीटा। वही सेम प्रोसेस, ये क्षैतिज घटक है, इसे हम लोगों ने ई बी कॉस थीटा नाम दे दिया। आप देख सकते हैं E B sine theta, E B cos theta. फिर जो ई ए वाला था वो आपका कुछ इस प्रकार था, तो इसको भी हम लोगों ने वियोजन किया, तो इसको भी हम लोगों ने ई ए कॉस थीटा और ई ए साइन थीटा का नाम रख दिया। तो इस प्रकार हम लोगों ने वियोजन किया है। अब ध्यान से समझिएगा, आपका डायग्राम पूर्ण रूप से क्या है, कंप्लीट है। एक चीज और करना है आपको, क्या करना है, पाइथागोरस प्रमेय से ये वाली जो भुजा है, ये वाली जो भुजा है वो किसके बराबर हो जाएगी, ये कर्ण है, ये क्या है, कर्ण है, ये कर्ण है, तो कर्ण का वर्ग बराबर आपने पढ़ा है लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, यानी ये वाली भुजा हो जाएगी R square plus L square. ये वाली भी भुजा वही हो जाएगी R square plus L square. कहाँ से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से। अगर आपको दिक्कतें आ रही हैं तो ज़रूर हम लोग निकाल लेंगे कि कैसे ये आया है। तो ध्यान से समझिएगा। अब हम लोग क्या करेंगे, इतना सब कुछ बना लिए हैं तो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने के लिए हम लोग दोनों आवेश, दोनों आवेश से बिंदु P की दूरी निकालेंगे। अतः यहाँ लिखेंगे, अतः दोनों आवेशों से, दोनों आवेशों से बिंदु P की दूरी, बिंदु P की दूरी, ध्यान से समझिएगा। तो बिंदु P की दूरी त्रिभुज POA या AOP, त्रिभुज AOP में, ध्यान समझिएगा, AOP में पाइथागोरस प्रमेय लगाओगे तो पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, ध्यान से समझिएगा। पाइथागोरस प्रमेय से क्या हो जाएगा, कर्ण का वर्ग, कर्ण कौन है, AP है, तो कर्ण का वर्ग यानी AP का वर्ग बराबर आधार का वर्ग, आधार और लंब का वर्ग, लंब कौन है, लंब है आपका OP, लंब कौन है, OP का वर्ग, फिर कौन है, प्लस ए, AO का वर्ग, कौन हो जाएगा, AO का वर्ग। अब ध्यान दीजिए, अब AP का स्क्वायर लिखे रहिएगा आप। OP कितना है प्यारे बच्चों, OP कितना है, O से लेके P के बीच की दूरी R है, R square, और AO कितना है, यहाँ से लेके यहाँ तक की दूरी L है, L square. तो AP बराबर R square plus L square हो गया। अगर हम लोग यहाँ से कर्ण स्क्वायर हटाते हैं तो इधर करणी लग जाएगा R square plus L square. ये बातें समझ में आई। और जो ये AP है वो किसके बराबर होगा, PB के बराबर होगा। तो PB बराबर क्या हो जाएगा, AP, या AP बराबर PB, ये मान आ गए। तो प्यारे बच्चों इसी के साथ साथ हम लोग एक मान और ज्ञात कर लेते हैं कॉस थीटा का। तो यहीं पर ज्ञात कर लेते हैं कॉस थीटा। तो कॉस थीटा अभी जरूरत पड़ने वाली है, कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आपने पढ़ा है, क्या पढ़ा है, आधार बटे कर्ण, आधार बटे कर्ण। तो ध्यान से समझिएगा, अब आधार कौन है, तो किसी भी त्रिभुज का आप चाहे इसका देखिए चाहे इसका, तो इसका आधार कौन है, एल है, एल है। और कर्ण कौन है, कर्ण आपका ये निकल के आया है, अंडर रूट में R square plus L square, ये आपका कर्ण आया है। तो कॉस थीटा का मान ये आपको मिल गया। आइए अब हम लोग देखते हैं, जरा सा समझते हैं। क्या समझते हैं कि आप देखिए ई ए साइन थीटा और ई बी साइन थीटा एक दूसरे के विपरीत हैं, अतः ये एक दूसरे को क्या कर देंगे, निरस्त कर देंगे। तो लिखेंगे ये लाइन, क्या लिखेंगे, चूंकि ई ए साइन थीटा व ई बी साइन थीटा एक दूसरे के विपरीत हैं, एक दूसरे के विपरीत हैं, अतः अतः ये एक दूसरे को निरस्त कर देंगे, ये एक दूसरे को निरस्त कर देंगे। इतनी बातें क्लियर हो गई, निरस्त कर देंगे, ठीक। अब, अब हम लोग चर्चा करेंगे किसके कारण, माइनस क्यू के कारण बिंदु P पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। क्या चर्चा करेंगे, माइनस क्यू आवेश के कारण, माइनस क्यू आवेश के कारण बिंदु P पर, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो ध्यान से समझिएगा, अब इसके कारण जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न हुई थी वो ई ए है, कौन है, ई ए। तो ई ए बराबर क्या हो जाएगा, फार्मूला आप जानते हैं, वन बटे four pi epsilon naught Q बटे बीच की दूरी। तो बीच की दूरी कौन है, ए से लेके पी, यानी ए पी स्क्वायर। अब आप जानते हैं कि ए पी स्क्वायर बराबर आपने अभी निकाला है कितना है, R square plus L square. तो ये आर स्क्वायर प्लस क्या हो गया, एल स्क्वायर, ये मान यहाँ रख दिया जाए तो ई ए बराबर क्या मिल जाएगा, वन बटे four pi epsilon naught Q बटे क्या हो जाएगा, R square plus L square. समीकरण नंबर क्या बना लिए, एक बना लिए। अब आगे हम लोग क्या निकालेंगे, माइनस क्यू आवेश के, के कारण तो निकाल लिए, अब किसके कारण निकालेंगे, प्लस क्यू के कारण। किसके लिए निकालेंगे, प्लस क्यू आवेश के कारण, आवेश के कारण बिंदु P पर, किस पे भैया, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कौन हो जाएगा, ई बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा, ई बी बराबर वन बटे four pi epsilon naught Q बटे जो बीच की दूरी है वही है आपका कौन, इस बार पी बी है, कौन है, पी बी का स्क्वायर। तो पी बी भी तो वही उसी के बराबर है, पी बी स्क्वायर बराबर क्या पढ़ा आपने, R square plus L square, ये मान यहाँ रख दें तो ई बी बराबर क्या आ गया, वन बटे four pi epsilon naught Q बटे R square plus L square. समीकरण नंबर क्या हो गया, दो। इतना आपने निकाल लिया। अब आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है बिंदु P पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। तो अब हम लोग चर्चा करेंगे बिंदु P पर परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। अतः अतः बिंदु P पर परिणामी परिणामी विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ध्यान से समझिएगा। अब जो बिंदु P पर परिणामी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता है उसमें आप दो तो निरस्त हो चुके हैं, E B sine theta, E A sine theta, बचा कौन है, E B cos theta, E A cos theta, और दोनों एक ही दिशा में है, इसलिए परिणामी क्या हो जाएगी इनकी, जुड़ जाएगी। तो बिंदु P पर परिणामी वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता E बराबर क्या हो जाएगा, ई ए कॉस थीटा और plus E B cos theta. तो देखिए दोनों में क्या है, कॉस थीटा कॉमन है, तो हम लोग कॉस थीटा को क्या कर लेंगे, कॉमन कर लेंगे। जब कॉस थीटा को कॉमन करेंगे तो क्या मिलेगा, ई ए प्लस क्या मिल जाएगा, ई बी, और कॉमन लेने पे क्या आ गया, कॉस थीटा। अब ई ए और ई बी का मान समीकरण एक और दो से क्या रख दे, रख देंगे। तो आइए ई ए का मान रखते हैं वन बटे four pi epsilon naught Q बटे R square plus L square. इसी प्रकार ई बी का मान वन बटे four pi epsilon naught Q बटे क्या आ जाएगा, R square plus L square. ये बातें आ गई। फिर साथ में क्या लगा देंगे, कॉस थीटा, क्या लगा देंगे, कॉस थीटा। ठीक, इतनी बातें क्लियर हुई। अब हम क्या करेंगे, आप देखिए वन बटे फोर पाई एप्सिलॉन not दोनों में कॉमन है, या क्यू बटे four pi epsilon naught common हो जाएगा। तो आइए हम लोग क्या करते हैं, कॉमन लेते हैं, उभयनिष्ठ लेते हैं। जो।